Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA. कैसे हैं आप लोग? आज हम करेंगे स्टूडेंट्स मानव रोग से संबंधित प्रश्न उत्तर है और ये रहेगी आपकी मैराथन क्लास। आज मैंने यहाँ पर इस क्लास में दो तीन पीडीएफ को एक साथ मर्ज कर दिया है स्टूडेंट्स। मैंने आपको इससे रिलेटेड बहुत सारी क्लासेस दी हैं ह्यूमन डिजीज से रिलेटेड, जहाँ मैंने बैक्टीरियल वायरल डिजीज की बात भी करी है, जल और वायु प्रदूषण से होने वाली बीमारियों की बात भी करी है, मैंने आपसे इम्यूनाइजेशन की भी बात करी है, इम्यूनाइजेशन में मतलब टीकाकरण में टीकाकरण से संबंधित बीमारियों की भी बात करी है। तो अगर किसी बच्चे ने अलग-अलग वो वीडियो नहीं देखा है, जीवाणु विषाणु वाला भी हम बात कर चुके हैं, तो मैंने सबको आज मिला करके एक वीडियो आपके लिए बना दिया है जो कि रहेगा आपके मानव रोग से संबंधित प्रश्न उत्तर की मैराथन क्लास। ठीक है, और ये क्लास मुख्य सेविका के बच्चों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे कहते रहते हैं मैम मुख्य सेविका के लिए आप क्लास बना दो, और जो टीजीटी पीजीटी के बच्चे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कॉमन टॉपिक है, ये सब में पूछा ही जाता है ह्यूमन डिजीज से, चाहे फिर वो डिजीजेज आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से हो रही हो, चाहे फिर वो पॉल्यूशन की वजह से हो रही हो, चाहे फिर वो आपके जेनेटिक डिसऑर्डर्स हो। अभी लेटेस्ट हमने जेनेटिक डिसऑर्डर्स की बात करी है, तो मैंने कहा चलो ये टॉपिक पहले खत्म कर देते हैं, फिर आगे कुछ और पढ़ेंगे। ओके, तो स्टार्ट कर लेते हैं स्टूडेंट्स। आप लोग सब लोग मेरे साथ कनेक्ट कर लीजिए, लाइव चैट में ज्वाइन कर लीजिए। Do subscribe, do share and do like my channel. Thank you so much. Let's start the topic. पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर स्टूडेंट्स, डेंगू एक बुखार है जो उत्पन्न होता है और दूसरे मनुष्यों में पहुंचता है। सभी बच्चे ध्यान से आंसर करेंगे और तेजी के साथ आंसर करेंगे, थोड़ा हम स्पीडली चलेंगे, ठीक है ना, स्पीड में चलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आंसर करिए सारे बच्चे, आंसर करिए, आंसर करिए, बहुत तेजी के साथ आंसर करिए। भाई जो डेंगू है वो कैसे फैलता है, इसमें से कौन सा ऑप्शन ठीक होगा? वायरस मादा एडीज मच्छर द्वारा, बैक्टीरिया मादा क्यूलेक्स मच्छर द्वारा, फंगस मादा एडीज मच्छर द्वारा, प्रोटोजोआ मादा एनिफिलीज मच्छर द्वारा। देखिए सबसे पहले तो ये बात ध्यान रखिएगा, डेंगू आपके वायरस से होने वाली बीमारी है, वायरस की कैटेगरी में डालेंगे डेंगू को आप, जबकि मलेरिया आपके प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ मतलब परजीवी के कारण होने वाली बीमारी है। सबसे मेन डिफरेंस तो दोनों में ये याद रखिएगा आप। फिर जो मलेरिया है वो मादा एनिफिलीज मच्छर से फैलता है, जबकि जो डेंगू है वो मादा एडीज इजिप्ट मच्छर द्वारा फैलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और कई बच्चे इसको लेके बहुत गलत करते हैं, कंफ्यूजन में रहते हैं, पता नहीं क्यों, जबकि सिंपल सा है। ये क्वेश्चन भी बनता है कि मलेरिया और डेंगू में डिफरेंस क्या है, तो मच्छर की प्रजाति में डिफरेंस होता है। वो मादा एनिफिलीज से फैलता है मलेरिया, डेंगू आपके मादा एडीज इजिप्ट मच्छर से फैलता है। ओके, और ये वायरस से होने वाली बीमारी है, ये भी बात आप ध्यान रखिएगा। डेंगू में आपके वायरस से होने वाली बीमारी है, इसमें जो है आपके क्या होता है? बहुत ज़्यादा फीवर आता है, जॉइंट्स में बहुत दर्द होने लगता है, बहुत खतरनाक बीमारी है। प्लेटलेट्स की संख्या कम हो जाती है, सबसे बड़ी बात जो ब्लड में आपके प्लेटलेट्स होती हैं उसकी संख्या इसमें कम हो जाती है। जबकि मलेरिया में आरबीसी की संख्या कम होती है, मलेरिया का जो प्रोटोजोआ है वो आरबीसी को खाता है, ठीक है, अनीमिया हो जाता है मलेरिया के पेशेंट्स को बाद में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से कौन सा रोग कीट के काटने से होता है? कीट का मतलब होता है इंसेक्ट, इंसेक्ट मतलब कीड़ा। कौन सा रोग होता है? स्कर्वी होता है, निमोनिया होता है, डेंगू होता है, दमा होता है। जल्दी आंसर करिए। बायलिंगुअल क्लास रहेगी भाई, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी समझ में आना चाहिए। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि मैं क्वेश्चन तो एटलीस्ट इंग्लिश में आपको बता सकूं। हाँ जी, डेंगू, ठीक है, कौन सी बीमारी होती है? डेंगू आपके कीट के काटने से होता है। नेक्स्ट देखिए, जीवाणु भोजी बैक्टीरियोफेज क्या होते हैं? बताइए क्या होते हैं बैक्टीरियोफेज? एक पूंछ युक्त जीवाणु है, एक नर्व ने मतलब जिसकी पूंछ होती है वो जीवाणु है, नया जीवाणु है, विषाणु को संक्रमित करने वाला जीवाणु है या जीवाणु को संक्रमित करने वाला विषाणु है? आंसर करिए। देखिए इसका आंसर होगा बैक्टीरियोफेज जो होता है वो जीवाणु को संक्रमित करने वाला विषाणु होता है। किसको? जीवाणु को संक्रमित करने वाला एक ऐसा वायरस होता है जो आपके जीवाणुओं को ही क्या कर देता है, संक्रमित कर देता है। ये चीज ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीजें हैं। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैल जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर कोई ऐसी बीमारी है जैसे अभी कोरोना है, सबसे लेटेस्ट हम देख लेते हैं, पूरे वर्ल्ड में इसने महामारी मचाई, ठीक है, तो आप उसे क्या बोलेंगे? पेंडेमिक बोलेंगे, एपिडेमिक बोलेंगे, एंडेमिक बोलेंगे या एपिजूटिक बोलेंगे? बोलिए क्या बोलेंगे? अगर कोई ऐसी बीमारी है जो पूरे संसार में फैली हुई है, पूरे बहुत मतलब बड़े लेवल पे फैली हुई है, तो इसे हम क्या बोलेंगे? पेंडेमिक डिजीज बोलेंगे, ठीक है। कहेंगे ना पेंडेमिक सिचुएशन आ गई थी। पेंडेमिक सिचुएशन मतलब एक ऐसी बीमारी है जिसने पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया, जैसे अभी हमने कोरोना के देखा। ओके, तो अगर कोई रोग जो है पूरे विश्व में फैल जाता है, तो महामारी पूरे विश्व में फैली हुई है, तो ऐसी स्थिति को हम एंडेमिक कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस सेट में सारी आपके विषाणु जनित, विषाणु मतलब वायरस से होने वाली बीमारियां हैं, बताइए कौन कौन सी? तपेदिक मतलब TB, herpes, rabies, mumps, rabies, herpes, cancer, तपेदिक मतलब टीबी, पोलियोमाइलाइटिस, छोटी माता, कैंसर, तपेदिक। बताइए कौन सी बीमारी है जो सब वायरस से फैलती हैं? आंसर बताइए। देखिए तपेदिक को आप हमेशा ध्यान रखिएगा टीबी, ठीक है, टीबी जो है वो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक बैक्टीरिया से फैलती है, उसके नाम में ही है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। टीबी जो है आपके वो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक बैक्टीरिया से फैलती है। माइकोबैक्टीरियम बैक्टीरिया उसके नाम में आता है।
तो ये तो होगा ही नहीं, और तीनों में आपके तपेदिक दिया हुआ है, ये होगा ही नहीं, जबकि मम्स, रेबीज एंड हर्पीज आपके वायरस से होने वाली बीमारियां हैं। ठीक है, मम्स, रेबीज एंड हर्पीज किससे होने वाली बीमारियां हैं? आपके वायरस से होने वाली बीमारियां हैं। Okay, now the next question is, निम्नलिखित में से कौन से रोग का कारण जीवाणु नहीं होता है? जीवाणु मतलब बैक्टीरिया नहीं होता है। इनमें से कौन सी वो बीमारी है जो बैक्टीरिया से नहीं फैलती? एड्स, हैजा, डिप्थीरिया, काली खांसी। आंसर करिए। आपके बैक्टीरिया से नहीं फैलती भाई, एड्स, एड्स वायरस से होने वाली बीमारियां है, जबकि काली खांसी भी आपके बैक्टीरिया से होती है, हैजा विब्रियो कॉलरी आपके बैक्टीरिया होता है, डिप्थीरिया कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया है ना, इसका नाम ही है इसके बैक्टीरिया का कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया, और काली खांसी बॉर्डेटुला पर्टुसिस। तो ये सब आपके जो है बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी हैं, जबकि एड्स जो है वो आपके वायरस से, एचआईवी वायरस होता है, उससे फैलने वाली बीमारी होती है। आंसर हो जाएगा ए एड्स। नेक्स्ट देखिए, पोलियो का वायरस शरीर में कैसे प्रवेश करता है? पोलियो आपके पता है वाटर बॉर्न डिजीज है, वाटर बॉर्न डिजीज भी है, फूड बॉर्न डिजीज भी है, मतलब जल और भोजन से होने वाली बीमारी है पोलियो, और वायरस होता है इसके अंदर, ये बात ध्यान रखिएगा। मैंने आपको आंसर बता ही दिया, दूषित भोजन और जल से जो है पोलियो का वायरस शरीर में आपके प्रवेश करता है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? डेंगू के फीवर में क्या चीज कम हो जाती है? प्लेटलेट्स, हीमोग्लोबिन, शर्करा या जल? तो ब्लड में प्लेटलेट्स के ऊपर डेंगू का जो आपके वायरस है वो अटैक करता है और डेंगू के बुखार में ब्लड में प्लेटलेट्स की कमी आ जाती है। किसकी कमी आ जाती है? प्लेटलेट्स की कमी आ जाती है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर नाइन, पोलियो के टीके की खोज किसने की? पोलियो के टीके की अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, जोनास साल्क ने, रॉबर्ट कोच ने या एडवर्ड जेनर ने? बताइए। पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? पोलियो के टीके की खोज आपके जोनास साल्क ने की थी। पोलियो जो बीमारी है ये किस अंग को प्रभावित करता है? ये मेरा आपसे क्वेश्चन है ओरली, बताइए। पोलियो जो बीमारी है वो शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? पोलियो से क्या प्रभावित होता है आपकी बॉडी में, मतलब किसी भी पर्सन की बॉडी में? सीएनएस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, ठीक है, क्या प्रभावित होता है? पूरा का पूरा नर्वस सिस्टम अफेक्ट होता है पोलियो की बीमारी से। तभी आपने देखा होगा पोलियो के जो बच्चे बेचारे अगर उन्हें दवा नहीं मिलती है तो क्या हो जाता है? पैरालिसिस हो जाता है, सीएनएस पूरा प्रभावित होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मस्तिष्क और मेरु रज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने वाला रोग बताइए क्या है? अभी मैंने आपको कुछ टाइम पहले मेनिंजेस पढ़ाए थे, ड्यूरामीटर, एरिकनॉइड मीटर और पिया मीटर पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? वही है, मैंने बताया था आपको ये तीनों लेयर मिलके क्या बनाती हैं? मेनिंजेस बनाती हैं। और ये मस्तिष्क और आपके स्पाइनल कॉर्ड, मतलब ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों को ये जो है सुरक्षा प्रदान करती है। हमने अभी इसकी बात करी है, मस्तिष्क के जो पास में होती है वो होती है पिया मीटर, वो सॉफ्ट वाली माँ है, उससे बीच में होती है एरेकेनॉइड मेटर, ठीक है, उसमें जाला, मकड़ी के जाले जैसा स्ट्रक्चर होता है, और दूर होती है ड्यूरामीटर, ब्रेन से दूर होती है ड्यूरामीटर जो कि क्रेनियम से चिपकी होती है। और ये तीनों लेयर मिलकर मेनिंजिस बनाती हैं, और अगर इस पर चोट लग जाती है तो आपके मेनिंजोइट होता है, मेनिंजाइटिस जैसी बीमारी होती है। समझाया था ये मैंने आपको, नहीं समझाया था। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर इलेवन बताइए, हाइड्रोफोबिया किसके कारण होता है? जीवाणु, विषाणु, फफूंदी या प्रोटोजोआ? बताइए हाइड्रोफोबिया किसके कारण होता है? आंसर करिए। पानी से डरने की प्रक्रिया को आपके हाइड्रोफोबिया कहते हैं। फोबिया मतलब डर, हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, ठीक है, वाटर मतलब पानी, पानी से डरने की प्रोसेस है हाइड्रोफोबिया। अब ऐसा डर नहीं लगता कि पीने वाले पानी से डरने लगे, नहाने वाले पानी से डरने लगे। हाइड्रोफोबिया में आदमी को नदी से, समुद्र के पास जाने से डर लगता है, ठीक है, झील समुद्र के पास नहीं जाएगा, तैरने से घबराएगा। इसको रेबीज के नाम से भी जानते हैं और ये आपके वायरस से होती है। किससे होती है? वायरस से होती है, विषाणु के द्वारा होती है। हाइड्रोफोबिया या रेबीज में बताइए क्या इफेक्ट होता है, पेशेंट को क्या दिक्कत देखने के लिए मिलती है? मतलब अगर पर्सन को रेबीज हुआ है, हाइड्रोफोबिया हुआ है, तो उसको क्या देखने के लिए मिलेगा, उसमें क्या चीज प्रभावित होगी, कौन सा अंग प्रभावित होगा? सीएनएस, ये भी ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं आपसे पूछ रही हूँ। सेंट्रल नर्वस सिस्टम, पोलियो में भी अफेक्ट होगा, हाइड्रोफोबिया में भी अफेक्ट होगा, और वायरस से होने वाली बीमारी है दोनों, पोलियो भी और हाइड्रोफोबिया भी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित रोगों में से कौन टाइगर मच्छर द्वारा संचालित नहीं होता? पीत ज्वर, डेंगू, चिकनगुनिया, जापानी एंसेफलाइटिस। आंसर करिए, निम्नलिखित में से कौन सा आपके टाइगर मच्छर द्वारा संचालित नहीं होता? एडिस एल्बोपिक्टस, जिसे टाइगर मच्छर के नाम से जानते हैं, इससे आपके येलो फीवर, डेंगू, चिकनगुनिया, ठीक है, ये सब होते हैं ये, और लेकिन आपके जो है जापानी एंसेफलाइटिस नहीं होता है। क्या नहीं होता है? जापानी एंसेफलाइटिस नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट, किस सूक्ष्म जीव के द्वारा हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है? हेपेटाइटिस बी की बीमारी किसके द्वारा होती है? वायरस से, बैक्टीरिया से, प्रोटोजोआ से, या इनमें से कोई भी नहीं? आंसर बताइए, किसके द्वारा जो है आपके बीमारी होती है, किसकी? हेपेटाइटिस बी की। आंसर करेंगे सभी बच्चे। हेपेटाइटिस बी आपके पीलिया ही है, ठीक है, क्या है? पीलिया ही है आपके ये। और पीलिया कैसी बीमारी है? पीलिया आपके वायरस से होने वाली बीमारी है, ये भी बात ध्यान रखिएगा। कौन सा अंग प्रभावित होता है हेपेटाइटिस से या पीलिया से? कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो लिवर। क्या प्रभावित होता है आपके? लिवर, यकृत आपका प्रभावित होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, कौन सा कथन इनमें से सही है? विषाणु संक्रमित कर सकते हैं किसको? जीवाणु को, कवक को, कवक मतलब आपके फंगस को, या पादप मतलब प्लांट्स को? किसको आपके जो है विषाणु संक्रमित कर सकते हैं बताइए।
विषाणु बहुत ही आपके जो वायरस होता है, वायरस के बारे में मैं आपसे पहले भी बात कर चुकी हूँ कि वायरस जो होते हैं ये बहुत खतरनाक होते हैं, जैसे कोरोना का वायरस था, ठीक है। और ये जैसे ही बॉडी के अंदर पहुंचते हैं तब ये जो है आपके जीवित होते हैं, आपकी ही सेल से ये खाना लेते हैं, आपकी ही सेल्स को मार मार के ये जो है जिंदा रहते हैं। लेकिन वायरस बॉडी के बाहर जो है मरा हुआ है, लेकिन जैसे ही बॉडी के अंदर पहुंच जाता है ये रेप्लिकेट करने लगता है, ये बढ़ने लगता है। तो अगर हम बात करते हैं कि विषाणु किसको संक्रमित कर सकते हैं, ये बहुत ही सूक्ष्म जीव होते हैं, अति सूक्ष्म जीव होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं, जो जीवित कोशिका के अंदर ही वृद्धि करते हैं। और आपके जीवाणु भी जीवित है, बैक्टीरिया भी भाई जीवित होता है, मरा हुआ थोड़ी होता है बैक्टीरिया। आपके फंगस भी जीवित है, आपके प्लांट्स भी जीवित हैं, पशु पौधे कवक जीवाणु सब जीवित हैं, तो ये सबको आपके संक्रमित कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यकृत रोग हेपेटाइटिस बी का कारक है क्या? डीएनए वायरस, आरएनए वायरस, जीवाणु या प्लेटी हेलमिंथ? ये सब क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुकी हूँ आप लोगों को, एक रिवीजन के तौर पर मैं ये वीडियो आज आपको करा रही हूँ। बताइए, हेपेटाइटिस बी जो है यकृत रोग जिसमें आपके लिवर को बहुत ज्यादा प्रभावित होता है लिवर, इसमें क्या पाया जाता है? डीएनए आरएनए वायरस क्या होता है? डीएनए वायरस क्या होता है आपके? डीएनए वायरस। नेक्स्ट देखिए, पैथोजन जो सामान्य जुकाम के लिए उत्तरदायित्व है, जुकाम आपके जो है वो वायरस से होने वाली बीमारी है, कौन सा पैथोजन जो है वो इसके लिए उत्तरदायी होता है? ऑर्थोमिक्सो, राइनो वायरस, ल्यूकीमिया वायरस या पोलियो वायरस? आंसर बताइए इसका। सभी बच्चे तेजी के साथ आंसर करेंगे और बहुत ध्यान से आंसर करेंगे आप लोग, ठीक है। रिनोवायरस कौन सा हो जाएगा आपके? रिनोवायरस। रिनोवायरस जो होता है या जिसको आप राइनो वायरस बोलते हैं, ये एक पैथोजन है जो कॉमन कोल्ड के लिए उत्तरदायी होता है। जुकाम आपके सबसे पहले तो वायरस से होने वाला बीमारी है, नाम बता ही रहा है, वायरस से होने वाली बीमारी है, ये प्रश्न टीजीटी में पूछा जा चुका है, है ना। फिर दूसरी चीज, ये एक संक्रामक रोग है। अगर मैं आपसे पूछूं ये संक्रामक है कि असंक्रामक है, तो आप बोलेंगे मैम संक्रामक रोग है, क्योंकि ये छींकने से, वायु के माध्यम से संचारित होता है, वायु के माध्यम से ही तो फैलता है, एयर के मीडियम के थ्रू ही तो ये फैलता है। लोग किसी के मुंह पे छींक दिया तो ये फैल गया, है ना। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे स्टूडेंट्स, इनमें से कौन सा विषाणु जनित रोग नहीं है? बताइए। खसरा, रेबीज, पोलियो या क्षय रोग? क्षय रोग जिसे टीबी भी बोलते हैं, बहुत ध्यान से आंसर करेंगे सभी बच्चे। वायरस से नहीं होती ये बीमारी। पहले तो एक जगह आपने अगर आज तक बना लिया होगा, मुझे पता है सभी बच्चों के पास होगा विषाणु से होने वाली बीमारी, जो आपको ट्रिक अच्छी लगे उस ट्रिक से आप उसको याद कर लो, जो आपको सूटेबल हो, है ना। इसके जीवाणु से होने वाली बीमारी एक जगह एक जगह पे आप उसको लिख लो, फिर उसको आप अच्छे से याद कर लो कि ये ये बीमारी विषाणु से है, ये ये बीमारी जीवाणु से है। बहुत सारी ट्रिक्स होती हैं इसको याद करने की, जो आपको अच्छी लगे उस ट्रिक से आप याद कर लो। तो क्षय रोग टीबी जो है वो आपके बैक्टीरियल डिजीज है, वायरल डिजीज नहीं है, वायरस से नहीं फैलती। जो आपके टीबी है, ट्यूबरक्लोसिस है, जिसे यक्षमा, क्षय रोग, तपेदिक, काक रोग आदि नामों से जाना जाता है हिंदी में।
आ, हाँ, मृत्यु का कप्तान भी इसको बोला जाता है। ये आपके माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक बैक्टीरिया से फैलती है। Okay, now the next question is, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। दो कथन दिए हुए हैं, अजर्शन और रीजन। बताइए, एड्स में विशिष्ट रक्षा प्रणाली जो है वो प्रभावित हो जाती है। भाई एड्स में जो है पेशेंट की आपके जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो पूरा का पूरा प्रभावित हो जाता है। दूसरी चीज, एड्स में टी लिम्फोसाइट पूर्णतः नष्ट हो जाती हैं। बताइए दोनों में से क्या सही है? ऑप्शंस ये रहे आपके सामने लिखे हुए हैं, दो ही ऑप्शंस हैं इसमें, बताइए कौन सा आंसर इसमें सही होगा। <clears throat> आंसर बताइए भाई। बिल्कुल दोनों बातें सही हैं। एड्स में आपके जो पूरी इम्यूनिटी सिस्टम है आपकी, जिसको आप विशिष्ट रक्षा प्रणाली बोलते हैं, आपके अंदर का जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो पूरा प्रभावित होता है, क्योंकि एड्स इतनी खतरनाक बीमारी है, ये सही नहीं होती है, इसमें पेशेंट की मृत्यु बिल्कुल निश्चित हो जाती है एड्स में, क्योंकि ये इम्यूनिटी सिस्टम को ख़त्म कर देता है और इम्यूनिटी सिस्टम में भी ये टी लिम्फोसाइट को पूरी तरीके से ख़त्म कर देता है। ठीक है, टी लिम्फोसाइट्स को पूरी तरीके से आपके ख़त्म कर देता है। टी लिम्फोसाइट आपके डब्ल्यूबीसी का एक टाइप है, मैं पढ़ा दूंगी आपको, ब्लड में डब्ल्यूबीसी रह गया है पढ़ाने के लिए, लेकिन फिलहाल आपको पता है ये दोनों बातें एकदम सही हैं, आर ए की सही विवेचना है। वेरी गुड। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स, निम्नलिखित रोग पर विचार कीजिए, डिप्थीरिया, छोटी माता और चेचक, इनमें से कौन से भारत में से उन्मूलन हो चुके हैं? डिप्थीरिया, डिप्थीरिया का जरा दूसरा नाम बताइए क्या है हिंदी में, बहुत इंपॉर्टेंट है। डिप्थीरिया को दूसरा नाम बताइए हिंदी में किस नाम से जाना जाता है, हिंदी में पूछ रही हूं मैं। डिप्थीरिया को आपके हिंदी में रोहिणी के नाम से जाना जाता है, है ना? डिप्थीरिया रोहिणी को तो बोलते हैं, एक बार इसको जरा देख लेना, वैसे मुझे तो पता है डिप्थीरिया को हाँ रोहिणी ही बोलते हैं हिंदी में, इसका दूसरा नाम है। और ये किससे होता है, बैक्टीरिया से होता है कि वायरस से होता है, जीवाणु से होता है या आपके विषाणु से होता है? डिप्थीरिया, डिप्थीरिया बैक्टीरिया से होता है। इसके पॉजिटिव एजेंट का नाम ही है कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिये। क्या नाम होता है? कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिये। ये आपके बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। तो यहाँ पर आंसर आपके हो जाएगा भाई, ये काफ़ी पुराना क्वेश्चन है तो इसको ज़्यादा सीरियस नहीं लेंगे फिलहाल। आपके जो है केवल तीन, चेचक जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है, हालांकि चिकन पॉक्स छोटी माता भी खत्म हो चुकी है, लेकिन अभी भी देखने के लिए मिलते हैं। अब तो भारत से पोलियो भी कहते हैं उन्मूलन हो चुका है। तो इस क्वेश्चन को ज़्यादा आप सीरियस नहीं लेंगे, काफ़ी पुराना क्वेश्चन है। ठीक है, देख लूँ भैया कितना पुराना क्वेश्चन है, अरे पुराना है, 2014-15 का क्वेश्चन है, तो इतना इसको सीरियस नहीं लेंगे क्वेश्चन को, क्योंकि अब तो भारत से कहते हैं पोलियो भी खत्म हो चुका है, पोलियो भारत मुक्त हो गया है। ठीक है, फिलहाल इस क्वेश्चन को आप इतना सीरियस नहीं लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हम यहाँ पर ये डिस्कस जरूर कर सकते हैं कि इसमें से वायरस से होने वाली बीमारी कौन सी है और बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी कौन सी है। एक सेकेंड, ये बता दीजिए, बाकी छोड़िए आप, बाकी सब छोड़िए, ये बता दीजिए इनमें बताइए कौन सी वायरस से होने वाली बीमारी है, कौन सी बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है, ये बता दीजिए बस आप मुझे।
हम्म तो चेचक हो गया, छोटी माता हो गया, ये सब आपके, ये दोनों तो आपके वायरस से होने वाली बीमारी है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और डिप्थीरिया आपके बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। ये क्वेश्चन यहाँ पर इस फॉर्म में हमने कर लिया है। Okay, now the next question is, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी गलत है बताइए? प्लेग चूहा, टेपवर्म सुअर, रेबिस कुत्ता, पोलियो बंदर। बताइए कौन सी जोड़ी इसमें से गलत है? रेबीज कुत्तों से फैलता है एकदम सही है, प्लेग चूहे से फैलता है एकदम सही है, टेपवर्म सुअर से फैलता है एकदम सही है, पोलियो बंदर से नहीं फैलता, ठीक है। Now the next question is, hepatitis रोग से मनुष्य का कौन सा अंग सीधे सीधे प्रभावित होता है? हेपेटाइटिस से बताइए। लिवर, फेफड़ा, हृदय, मस्तिष्क। हेपेटाइटिस में जिसे आप पीलिया भी बोल देते हैं, इससे लिवर अफेक्ट होता है। सबसे ज्यादा किसको प्रभावित होता है? ये लिवर को प्रभावित करता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट, एड्स जीवाणु के लिए सबसे ज्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? ये मुख्य सेविका के लिए इंपॉर्टेंट है। एड्स विषाणु के लिए, सॉरी एड्स के भाई वायरस के लिए सबसे ज्यादा यूज की गई दवा, सबसे ज्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? आंसर करिए सभी बच्चे। करा भी होगा आप लोगों ने, कोई ऐसा नया बहुत क्वेश्चन नहीं है, हम लोग पहले भी बार कई बार कर चुके हैं। हाँ, जिडोवुडीन है, जिडोवुडीन, एजिडोथाइमिडीन आपके जो है एड्स के लिए यूज की जाने वाली या आजमाई गई सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट दवा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, AIDS virus H T L V third की खोज किसने की थी? बताइए, AIDS virus H T L V third की खोज किसने की थी? Robert Charles Gallo, University of Maryland School of Medicine, Baltimore के इंस्टीट्यूट ऑफ ह्यूमन वायरोलॉजी के निदेशक थे, ठीक है। कौन थे? रॉबर्ट गैलो। इन्होंने जो है आपके H T L V third human T cell leukaemia virus, H T L V third की फुल फॉर्म होती है human T cell leukaemia virus की खोज की थी। ये बहुत ही खतरनाक एड्स का टाइप है, रॉबर्ट गैलो। नेक्स्ट देखिए, एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु उदाहरण है किसका? ग्रंथि विषाणु का, कृमिर विषाणु का, टी इवन विषाणु का या रेट्रो विषाणु का? आंसर बताइए इसका भी। देखो एड्स का जो वायरस होता है ना, वो रेट्रो कुल का वायरस होता है। इसमें भी वायरस में भी बैक्टीरियाज में भी कुल होते हैं। कुल मतलब इनका समूह, समूह नहीं बोलेंगे, प्रजाति या जाति का कुल नहीं बोलते कि ये हमारा कुल है, ये हमारा कुल है, भाई इनका भी एक कुल है। तो ये रेट्रोवायरस कुल के आपके जो है एड्स का जो वायरस होता है रेट्रो विषाणु, रेट्रो कुल का होता है। क्लियर हो गया? इतनी चीज ध्यान रखिएगा, रेट्रोवायरस समूह का विषाणु होता है एड्स वायरस। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी टैटू बनवाने से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित होती है बीमारी? बताइए भाई। एक तो यहाँ पे दो क्वेश्चन आपके सॉल्व होंगे। पहले तो आपको ये पता चलेगा कौन सी बीमारी संचारित होती है, संक्रामक रोग है, ठीक है। बताइए, टैटू बनवाने से हो रही है, देखो टैटू बनवाने से आपके, आपको पता है एड्स भी हो सकता है और हेपेटाइटिस बी भी हो सकता है। भाई टैटू बनवाने में जो वो सुई यूज़ कर रहा है, मान लो वही सुई का यूज़ कर लिया और कोई एड्स का पेशेंट था उसके में यूज़ किया, फिर वो किसी हेल्दी पर्सन में यूज़ कर लिया। इसलिए आपको पता है हमेशा इस चीज़ को देखा जाता है कि अगर बच्चों के या कभी भी आप इंजेक्शन वगैरह लगाने जाओ तो आपके लिए नई सीरिंज को यूज़ करें। जो भी डॉक्टर है, जो भी वहाँ बैठा बंदा है, कभी भी पुरानी सीरिंज का यूज़ ना करे, क्योंकि इससे संक्रमण फैल जाता है। ठीक है, तो संचारित हो रही है बीमारी कौन सी? Hepatitis B and H I V AIDS. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एड्स विषाणु में क्या होता है? एड्स विषाणु में आपके होता क्या क्या है? RNA, DNA, DNA plus protein, RNA plus protein या केवल डीएनए? बताइए। आरएनए प्लस प्रोटीन होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट। नेक्स्ट देखिए, भोजन का विषाक्त होना मतलब बॉटुलिज्म किस स्पीशीज के संदूषण से होता है? एजिटोबैक्टर होता है, लैक्टोबैसिलस होता है, राइजोबियम होता है या कोलेस्ट्रीडियम होता है? बताइए कौन होता है भोजन को विषाक्त करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल होता है? बॉटुलिज्म है, बॉटुलिज्म स्पीशीज है, कोलेस्ट्रीडियम बॉटुलिज्म, जिसमें जो कि आपके डिब्बा बंद भोज्य पदार्थों को संदूषित करता है या डिब्बा बंद भोज्य पदार्थों को खराब करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है कोलेस्ट्रीडियम बॉटुलिज्म। ठीक है, भोजन संदूषण में हम इसकी बात कर चुके हैं। इम्यूनोलॉजी के जनक कौन है? कौन है आपके इम्यूनोलॉजी के जनक? Robert Koch, Louis Pasteur, Edward Jenner या लैंडस्टीनर? एडवर्ड जेनर हैं आपके इम्यूनोलॉजी के जनक। इन्होंने आपके चेचक के टीके का आविष्कार किया था। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? तो जेनर ने किया था। ठीक है, एडवर्ड जेनर ने। नेक्स्ट देखिए, जापानी एंसेफ्लाइटिस का कारण क्या होता है? जीवाणु, विषाणु, परजीवी या फफूंद? बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या फंगस? क्या होता है आपके जापानी एंसेफ्लाइटिस का कारण? जापानी एंसेफ्लाइटिस भी आपके वायरस से होने वाली बीमारी है। इसको बहुत ध्यान से लिख लीजिए, वायरस से होने वाली बीमारी है। इस वायरस का नाम होता है आपके एंसेफ्लाइटिस वायरस। क्या होता है? एंसेफ्लाइटिस वायरस। तो जापानी एंसेफ्लाइटिस का वायरस क्या है? एंसेफ्लाइटिस, और आपके वायरस लिख देना एंड में, विषाणु से होने वाली बीमारी है। नेक्स्ट देखिए, मिला लीजिए, चलिए मिला लीजिए भाई, plague, filaria, beri beri, typhoid मिलाइए। दो आपके पास सुमेल हैं, उसको मिला लीजिए। प्लेग किससे होता है आपके, और क्या है फाइलेरिया कैसे होता है, बेरी बेरी कैसे होता है, टाइफाइड कैसे होता है? मिला लीजिए, जल्दी जल्दी मिलाइए, आंसर करिए सारे बच्चे।
बेरी बेरी सबसे पहले मिला लो, विटामिन बी की कमी से होता है। टाइफाइड आप मिला लीजिए, आंतों को प्रभावित करता है, है ना। प्लेग पिस्सुओं के काटने से होता है, फाइलेरिया मच्छरों से होता है। मिल गए सारे? प्लेग पिस्सुओं के काटने से होता है, फाइलेरिया मच्छरों से होता है, बेरी बेरी विटामिन बी वन की कमी से होता है, टाइफाइड आपके आंतों को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मिला लीजिए, ये भी सुमेलित कर लीजिए। वायु से, पानी से, संपर्क से और घाव से कौन सी बीमारी होती है बताइए। वायु द्वारा, पानी द्वारा, संपर्क मतलब कांटेक्ट के थ्रू फैल रही है, और घाव मतलब किसी का घाव हो गया उस पे, उसकी वजह से उसको बीमारी हो रही है। फटाफट से सारे बच्चे मिलाएंगे। वायु द्वारा क्या फैलता है? टीबी फैलती है। पानी द्वारा क्या फैलती है? कॉलरा, हैजा फैलता है, है ना। संपर्क द्वारा क्या फैलता है? सिफिलिस, एड्स की तरह बीमारी है सिफिलिस भी। और घाव हो गया है तो तुरंत बोला जाता है, अगर लोहे से कट जाए, कहीं से कट जाए, कि भाई टिटनेस का इंजेक्शन लगवा लो, है ना। तो घाव द्वारा क्या फैलता है आपके? टिटनेस। इजी इजी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बताइए, निम्नलिखित में से किसका जोड़ा सुमेल है? भाई सुमेल है, आंसर करना है आपको। निमोनिया फेफड़ों में होता है, मोतियाबिंद आपके थायराइड ग्रंथि में होता है, पीलिया आपकी आंख में पेशेंट की होता है, मधुमेह उसके लिवर में होता है। बताइए कौन सा सुमेलित है, मतलब इसमें से कौन सा पेयर सही है, आंसर करिए। निमोनिया आपके लंग्स में होता है, मोतियाबिंद आंख में होता है, मधुमेह आपसे, मधुमेह से अगर पूछा जाए तो क्या अफेक्ट होता है? पेनक्रियास, अग्नाशय, यकृत नहीं। जबकि पीलिया से क्या होगा आपके? यकृत होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन से सही है बताइए। मानव शरीर में फीमर सबसे लंबी अस्थि है, हैजा रोग जीवाणु के कारण होता है, एथलीट फुट रोग जो है वो विषाणु के कारण होता है। इनमें से बताइए कौन सी बातें सही लिखी हुई हैं, जल्दी से आंसर करेंगे सभी बच्चे। बताओ बच्चे स्टूडेंट्स, मानव शरीर में जो फीमर है वो सबसे लंबी अस्थि है, बिल्कुल हमें तो पता है। Longest bone of the body कौन सी है? फीमर है, जो कि आपके जांघ में पाई जाती है, इसको उर्विका बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। हैजा रोग जीवाणु के कारण होता है, विब्रियो कॉलरा पॉजिटिव एजेंट होता है आपके हैजा के लिए, कॉलरा के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। जल द्वारा फैलने वाली बीमारी है, भोजन द्वारा फैलने वाली भी बीमारी है, लेकिन हम हम दो कैटेगरीज पढ़ते हैं मेन, जल और वायु, तो ये जल से आएगी, ठीक है, ये जल से आएगी। अगर जल ऑप्शन में नहीं है तो आप भोजन द्वारा लगा लेंगे। और एथलीट फूड जो है आपके ये फंगस डिजीज है, कैसे डिजीज है? फंगस। तो यहाँ पर आपके फर्स्ट और सेकंड जो है वो सही है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, डीपीटी वैक्सीन का प्रयोग किन किन बीमारियों के लिए किया जाता है बताइए। डीपीटी का जो यूज है क्या है, जल्दी जल्दी बताइए फटाफट से सारे बच्चे आंसर कर दीजिए। सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है बट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यही छोटे छोटे से क्वेश्चन कभी कभी हम गलत भी कर देते हैं एग्जाम में, फिर हमें बहुत बुरा भी लगता है, है ना। तो रिवीजन करते रहना चाहिए। डिप्थीरिया, काली खांसी एंड टिटनेस के लिए आप डीपीटी वैक्सीन का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट बताइए, कौन सा रोग आपके कवक के कारण होता है? कवक समझते हैं आप, फंगस, पोलियो, हैजा, त्वचा का प्रदाह मतलब स्किन में एलर्जीज वगैरह हो गई हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताइए।
कवक के द्वारा कौन सी बीमारी फैलती है? तो बिल्कुल आपके स्किन की जो एलर्जीज है या स्किन में प्रदाह हो रहा है, कहीं कहीं पे स्किन में फंगस सा पड़ गया है, है ना, ये बीमारी आपकी कवक के द्वारा होती है, फंगस डिजीज, दांत खाज खुजली जिसे आप बोलते हैं। नेक्स्ट बताइए, एथलीट फूट बीमारी होती है, अभी हमने बात करी एथलीट फूट बीमारी किससे होती है, जल्दी बताइए सारे बच्चे। जीवाणु से, फफूंद से होती है आपके, किससे होती है, प्रोटोजोआ से होती है या सूत्रकृमि से होती है? एथलीट फूट जो होती है बीमारी, ये ट्राइकोफाइटेन नामक एक फंगस होता है स्टूडेंट्स, और ये उसकी वजह से फैलती है, ठीक है, मतलब फंगस डिजीज है, फंगल डिजीज है, फफूंद से फैलती है। और ये क्या होता है, ये आमतौर पर जो स्किन के मुलायम हिस्से होते हैं, जैसे आपकी फिंगर्स के बीच में, वहां पर आपने देखा होगा कई पेशेंट्स के पैरों में, मान लो पैर भीगे रह गए तो ये फंगस पनप जाएगा, आपने अच्छे से अपने साफ नहीं करा पैरों के आसपास, है ना, तो या, या आपकी जो बिकनी लाइंस होती हैं वहां पर आपने अच्छे से साफ नहीं करा तो आपको दांत खाज खुजली इस तरीके की समस्याएं देखने के लिए मिलती हैं। तो एथलीट फूट है, एथलीट फूट स्पेशली आपके कौन से फंगस से होती है, ट्राइकोफाइटेन, ये बात ध्यान रखना, ट्राई, ट्राइकोफाइटेन नामक फंगस से होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आपके स्टूडेंट्स है अर्गटात पय। अर्गटात पय को आपके बोलते हैं स्टूडेंट्स एर्गोटिज्म, ठीक है, एर्गोटिज्म, सॉरी एर्गोटिज्म बोल रही हूं मैं, एर्गोटिज्म, एर्गोटिज्म बोलते हैं इंग्लिश में, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी देखेंगे। एर्गोटिज्म किससे होता है? संदूषित अनाज मतलब कंटामिनेटेड फूड की वजह से, ठीक है, कंटामिनेटेड सीरियल्स अनाज की वजह से। विगलित होती हुई वनस्पति मतलब खराब आपने फ्लो ये खा लिया, फ्लोरा खा लिया, वनस्पति खा ली। संदूषित जल मतलब कंटामिनेटेड वाटर से, या पकाए हुए बासी खाद्य पदार्थ से, रखा हुआ खाना, बासी खाना, उससे होता है। बताइए किससे होता है आपके एर्गोटिज्म? एर्गोटिज्म एक फूड पॉइजनिंग है, एक तरीके का फूड के खराब होने की वजह से बीमारी होती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। संदूषित अनाज अगर आप खा रहे हो, खराब अनाज अगर आप खा रहे हो, उसकी वजह से, खराब खाने की वजह से आपकी बीमारी होती है। और इसमें क्या होता है? सी परप्यूरिया, सी परप्यूरिया क्या होता है आपके फंगस, कौन सा फंगस जो है वो खाने को खराब कर देता है? सी परप्यूरिया। लिख लीजिए सारे बच्चे, P U R P U R E A, C purpurea. इसका पूरा नाम होता है क्लेविसेप्स परप्यूरिया। क्या नाम होता है? क्लेविसेप्स परप्यूरिया। इसकी वजह से एर्गोटिज्म नामक रोग होता है। एर्गोटिज्म रोग किसकी वजह से होता है? ये एक फूड पॉइजनिंग डिजीज है, कंटामिनेटेड फूड को कंज्यूम करने से, संदूषित अनाज को ग्रहण करने से ये बीमारी होती है, जिसको हिंदी में अर्गटात पय बोलते हैं। ओके, और इसका एजेंट कौन है? सी परप्यूरिया। नेक्स्ट बताइए, दंत क्षय का मुख्य कारण है मुख के भीतर होने वाले जीवाणु। वाह, जल्दी बताइए, दंत क्षय मतलब फ्लोरोसिस हो गया है, दांत खराब हो गए हैं। आंसर करेंगे सारे बच्चे, दंत क्षय होने का मुख्य कारण क्या होता है?
दंत क्षय होने का मुख्य कारण होता है, तो पहली बात ये बात ध्यान रख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट, कि दंत क्षय का मुख्य कारण आपके बैक्टीरिया है। बैक्टीरिया की वजह से जो है आपके दांतों में आपको खराबी देखने के लिए मिलती है। दूसरी चीज, कार्बोहाइड्रेट के सॉरी कार्बोहाइड्रेट्स के खाद्य कण जो है वो आपके दांतों में फंसे रह गए हैं, आपने अपने दांतों को अच्छे से क्लीन नहीं किया, कार्बोहाइड्रेट्स शुगर्स आपके दांतों में फंसे रह गए हैं, जिस वजह से वो वहां पे सड़ने लगते हैं और वहां पे बैक्टीरिया पनप जाते हैं और दांत खराब कर देते हैं। तो दंत क्षय आपकी कैसी बीमारी है? टूथ डिके। टूथ डिके का मुख्य कारण क्या है? टूथ डिके का मुख्य कारण आपके बैक्टीरिया है। सबसे पहले तो ये बात ध्यान रखेंगे, क्या है टूथ डिके का मुख्य कारण? बैक्टीरिया। उसके बाद कार्बोहाइड्रेट्स आपके दांतों में फंसे रह गए, आपने ब्रश वगैरह अच्छे से नहीं किया। कार्बोहाइड्रेट्स मतलब आपने चावल दाल जो भी खाया है, रोटी, चावल रोटी, शुगर्स, मीठा कुछ भी, वो आपके दांतों में फंसा रह गया। तभी तो कहते हैं चॉकलेट खाने के बाद ब्रश कर लेना चाहिए, रात में ब्रश करके सोना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, गोल कृमि निमोटेड से होने वाला रोग है, बताइए क्या है? फाइलेरिया, फ्लोरोसिस, एंसेफ्लाइटिस या कुष्ठ, लेप्रोसी इसे बोलते हैं कुष्ठ को। गोल कृमि से होने वाला रोग है, गोल कृमि नेमोटेड से होने वाला रोग है। स्टूडेंट्स आंसर करिए। पहले तो मुझे इसका आंसर बता दीजिए, कुष्ठ रोग का बैक्टीरिया का नाम बताइए। लो मैंने यही बोल ही दिया, कुष्ठ रोग का बैक्टीरिया का नाम बताइए। पहले बताइए कुष्ठ रोग किससे होता है, बैक्टीरिया से होता है या वायरस से होता है? कुष्ठ रोग, कुष्ठ का नाम क्या है? लेप्रोसी, ठीक है। और इस ये किससे होता है आपके? ये आपके माइकोबैक्टीरियम लेप्रे से होता है। किससे होता है? माइकोबैक्टीरियम लेप्री, ये आपके उससे होता है, ठीक है। दूसरी चीज बताइए, फ्लोरोसिस क्या बीमारी है? फ्लोरोसिस बताइए क्या है? फ्लोरोसिस आपके फ्लोरीन की कमी हो जाती है अगर पानी में तो फ्लोरोसिस, या अधिकता हो जाती है तो भी फ्लोरोसिस होता है, कमी होती है तब भी आपके फ्लोरोसिस कॉज होता है पीने के पानी से, ठीक है, फ्लोरोसिस। नेक्स्ट बताइए फाइलेरिया क्या है? फाइलेरिया नहीं, इंसेफ्लाइटिस बताइए क्या है? इंसेफ्लाइटिस क्या है आपके? फिलहाल यहाँ पर तो आपके आंसर हो जाएगा जापानी इंसेफ्लाइटिस, अभी हमने पढ़ा था इंसेफ्लाइटिस वायरस की वजह से आपके जापानी इंसेफ्लाइटिस होता है। आंसर आपके होता है फाइलेरिया, ठीक है। फाइलेरिया जो है जिसे आप फील पांव बोलते हैं, एलिफेंटाइसिस, वो आपके जो है ब्यूचेरिया ब्रेंकफटाइन नामक गोलकृमि होता है, उसकी वजह से होता है। गोलकृमि मतलब ये आपके एक कवकीय रोग है, परजीवी रोग, प्रोटोजोअल डिजीज है। प्रोटोजोआ जिसे आप बोलते हैं ना परजीवी, तो गोलकृमि आपके परजीवी बीमारी है निमोटेड, और ये आपकी किस परजीवी से होती है? बुचेरिया ब्रेंकफटाइन नामक निमोटेड या बुचेरिया ब्रेंकफटाइन नामक परजीवी के कारण ये बीमारी होती है, जिसे आप बोलते हैं फाइलेरिया फील पाव, एलिफेंटाइसिस। आप व्यक्ति जो उसका पैर होता है बिल्कुल एलिफेंट के जैसा हो जाता है। तो कुष्ठ रोग बैक्टीरियल डिजीज है, आपके माइकोबैक्टीरियम लेप्री की वजह से होता है। फ्लोरोसिस आपके वही दंत क्षय, टूथ डिके का कारण बनता है, दांत खराब हो जाते हैं, फ्लोरोसिस की मात्रा अधिक हो गई बहुत ज़्यादा। तो एंसेफ्लाइटिस, जापानी एंसेफ्लाइटिस है जो कि आपके एंसेफ्लाइटिस वायरस की वजह से होती है। फाइलेरिया आपके गोलकृमि हो गया। नेक्स्ट देखिए, मलेरिया और डेंगू में क्या उभयनिष्ठ नहीं है, बताइए। अभी मैंने इस क्वेश्चन की बात करी थी, मलेरिया और डेंगू में से क्या एक जैसी चीज नहीं है? ज्वर, मानव प्रजाति, मच्छर की काट या मच्छर की प्रजाति? क्या नहीं है? मच्छर की प्रजाति। दोनों की मच्छर की प्रजाति अलग है। मलेरिया आपके मादा एनिफिलिस से होता है, जबकि डेंगू आपके मादा इजिप्ट मच्छर से, एडीज इजिप्ट मच्छर से होता है। नेक्स्ट बताइए, मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग बताइए स्टूडेंट्स क्या है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बहुत। मलेरिया से क्या प्रभावित होता है, कौन सा अंग प्रभावित होता है आपके? हृदय, फेफड़े, गुर्दा या तिल्ली? तिल्ली, प्लीहा, इसको बोलते हैं इंग्लिश में स्प्लिन। क्या प्रभावित होता है? स्प्लिन प्रभावित होता है, ठीक है, तिल्ली प्रभावित होती है। और अगर यहाँ पे आरबीसी भी दिया होता ना तो दोनों प्रभावित होते हैं आपके, क्योंकि स्प्लिन में ही जाके आपके आरबीसी की डेथ होती है। आरबीसी का ग्रेवयार्ड है आपके स्प्लिन, ठीक है, और आरबीसी पे अटैक करता है मलेरिया का जो प्रोटोजोआ होता है। फिलहाल आपके प्रभावित होने वाला अंग हो जाएगा प्लीहा और तिल्ली बोलते हैं इसे हिंदी में, इंग्लिश में बोलते हैं स्प्लिन। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने ये खोज की थी, जिसने ये खोजा था कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। भैया बताइए उस वैज्ञानिक का नाम आप लोग, कौन थे वो महान वैज्ञानिक जिन्होंने ये चीज खोजी? सर रोनाल्ड रॉस, ठीक है, इन्होंने ये चीज खोजी थी कि मलेरिया जो है वो प्लाज्मोडियम नामक एक प्रोटोजोआ से होता है। और इस प्लाज्मोडियम, इस प्रोटोजोआ की वाहक कौन है? मैंने आपको ये चीज पहले भी समझाई है कि मच्छर में वो प्लाज्मोडियम नहीं होता है, मच्छर बीमार नहीं होता है। जो फीमेल होती है, जो आपकी जो प्रेग्नेंट फीमेल होती है, उसके पैरों में ये प्लाज्मोडियम चिपक जाते हैं, कहीं से भी गंदगी उस, उस पर चिपक जाती है। फिर जब वो आपको काटती है तो वो जीवाणु, वो जो प्रोटोजोआ है वो आपके अंदर एंटर कर जाते हैं, ठीक है। सर रोनाल्ड रॉस ने ये चीज़ आपके क्लियर की थी। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तता किस अंग को प्रभावित करता है? आंसर करिए। मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तता जो है वो किस अंग को प्रभावित करता है? हृदय को, फेफड़े को, वृक्क को या आपके यकृत को?
किसे करता है आपके? यकृत को करता है, यकृत को ही करता है आई थिंक। मनुष्य में अफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तता, भाई फूड पॉइजनिंग है तो यकृत को ही तो करेगा आपके लिवर को। नेक्स्ट देखिए, दो सूची है, दोनों सूची को मिला लीजिए। प्लेग, एड्स, गंजापन और मलेरिया किसकी वजह से फैलते हैं? मिलाइए, सारे बच्चे मिलाइए। मिला लिया बच्चों? हाँ जी, मलेरिया प्रोटोजोआ, ठीक है, एड्स विषाणु वायरस, ठीक, गंजापन कवक, प्लेग जीवाणु। मिल गया? सबने मिला लिया? चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट ये भी आप मिला लीजिए, मलेरिया, पोलियो, तपेदिक, दाद मिलाइए, कौन सा किसकी वजह से फैलता है? जल्दी जल्दी मिलाइए, आंसर करिए, कौन सा किसकी वजह से फैलता है, दोनों को मिला लीजिए। मलेरिया प्रोटोजोअल डिजीज है, ठीक, पोलियो आपके विषाणु वायरस से होने वाली है, तपेदिक टीबी जिसे बोलते हैं बैक्टीरिया, और दांत खाज खुजली कवक फंगई, ठीक है, फंजाई से होने वाली बीमारी है। नेक्स्ट बताइए, मलेरिया के संबंध में कौन सा कथन बताइए सत्य नहीं है? ये परोपजीवी कीट इंसेक्ट पैरासाइट द्वारा पैदा की जाने वाली बीमारी है, ये मच्छरों द्वारा फैलाई जाती है, ये दलदली क्षेत्रों में अधिकतर होती है, इसके इलाज में कोलो क्लोरोक्विन का उपयोग होता है। कौन सी बात आपके इसमें सही नहीं है, सत्य नहीं है, आपको बतानी है। ये इंसेक्ट पैरासाइट द्वारा पैदा की जाने वाली बीमारी है, ये गलत है। ये आपके किससे फैलती है? प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ, प्लाज्मोडियम उसकी कैटेगरी है प्रोटोजोआ की, ठीक है, उससे फैलती है। और इसका जो आपके वाहक है वो कौन है? मादा एनिफिलीज है। और ये मच्छरों द्वारा फैलती है, बिल्कुल सही है। दलदली क्षेत्र में बहुत ज़्यादा होती है, बिल्कुल सही, क्योंकि जितना दलदल क्षेत्र होगा उतना मच्छर पनपेगा। और क्लोरोक्विन जो है दवा ये किसमें यूज़ की जाती है? मलेरिया में की जाती है, सिनकोना छाल वगैरह। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आता है क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, मानव में गुणसूत्र संख्या 21 के लिए बताइए कौन सी बीमारी उत्तरदायी है? भाई ये आपके जेनेटिक डिसऑर्डर आ गया है, कोई भी किसी भी क्वेश्चन को गलत नहीं करेगा, हालांकि मैंने सब कुछ पढ़ाया हुआ है, ये तो अभी लेटेस्ट पढ़ाया है। बताइए, 21वें नंबर पे ट्राइसोमी हो गई है, 21वें नंबर का गुणसूत्र जो है वो त्रिगुण हो गया है। इस बीमारी को क्या बोलेंगे हम? डाउन सिंड्रोम बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Down syndrome. चलिए यहीं पे मेरे 5-6 क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए। टर्नर सिंड्रोम बताइए, टर्नर सिंड्रोम में क्या हो जाएगा? टर्नर सिंड्रोम के बारे में बताइए।
टर्नर सिंड्रोम में कौन सा गुणसूत्र प्रभावित होता है, पहले तो ये बताइए। ये ऑटोजोमल डिजीज है या एलोजोमल डिजीज है, ये बताइए। फिर ये बताइए कि टर्नर सिंड्रोम फीमेल्स में होता है कि मेल्स में होता है कि बच्चों में होता है कि बूढ़ों में होता है, ये बताइए, जल्दी जल्दी बताइए। टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है, ये ऑटोजोमल डिजीज है या एलोजोमल डिजीज है? सबसे पहली बात तो ये आपके एलोजोमल डिजीज है। एलोजोमल मतलब, एलोजोमल मतलब तेईसवें नंबर का जोड़ा प्रभावित होता है। क्या हो जाता है इसमें तेईसवें नंबर के जोड़े में? केवल एक एक्स रह जाता है, है ना, केवल एक एक्स रह जाता है। और ये किसमें देखने के लिए मिलती है? ये फीमेल्स में देखने के लिए मिलती है, फीमेल्स में देखने के लिए मिलती है। एक एक्स रह जाता है, जबकि फीमेल बनने के लिए तो दो एक्स होना जरूरी है, लेकिन केवल एक एक्स रह जाता है, ठीक। डाउन सिंड्रोम में कैसी बीमारी है? डाउन सिंड्रोम बताइएगा, ऑटोजोमल बीमारी है कि एलोजोमल बीमारी है? जल्दी जल्दी बताइए। डाउन सिंड्रोम कैसी बीमारी है, ऑटोजोमल है कि एलोजोमल है? डाउन सिंड्रोम ऑटोजोमल है। क्यों? क्योंकि एक से बाईस नंबर तक के जोड़े में समस्या देखने के लिए मिल रही है। कौन से नंबर के जोड़े में समस्या आती है? इक्कीसवें नंबर के जोड़े में समस्या आती है। क्या हो जाता है? ट्राइसोमी हो जाती है। यहाँ पर क्या हो जाता है? ट्राइसोमी हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट बताइए, लाइनफेल्टर सिंड्रोम के बारे में बताइए। लाइनफेल्टर सिंड्रोम में बताइए क्या होता है, ऑटोजोमल है, एलोजोमल है, और कौन सा गुणसूत्र प्रभावित होता है, जल्दी बताइए। हम्म, आज ही सब काट पीट देंगे, आज ही सारा काम हो जाएगा यहाँ मेरी सोसाइटी में, आज ही ड्रिलिंग हो जाएगी, कमी ना रह जाए। लाइनफेल्टर सिंड्रोम में क्या हो जाएगा? लाइनफेल्टर सिंड्रोम आपके एलोजोमल डिजीज है। पहली बात तो कौन सी डिजीज है? एलोजोमल डिजीज है। कौन सा नंबर का जोड़ा प्रभावित होता है? तेईसवें नंबर का जोड़ा प्रभावित होता है। क्या हो जाता है इसमें? इसमें होता क्या है? इसमें एक्स एक्स वाई हो जाते हैं, इसमें दो एक्स आ जाते हैं। वाई है तो ये कौन सी, किसमें होती है बीमारी? ये पुरुषों में देखने के लिए मिलती है। किसमें देखने के लिए मिलती है? पुरुषों में। हीमोफीलिया में बताइए क्या होता है? हीमोफीलिया ऑटोजोमल है, एलोजोमल है? हीमोफीलिया एलोजोमल है। तेईसवें नंबर का जोड़ा प्रभावित होता है, जोड़ा नहीं प्रभावित होता है, ये एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है, इसमें जीन खराब होता है। कौन सा जीन खराब होता है? एक्स जीन खराब होता है। दो तरीके के जेनेटिक डिसऑर्डर्स आपको पढ़ा है, जिसमें एक तो जीन खराब हो गया या एक में क्रोमोसोम्स की संख्या बढ़ जाती है। ये तीनों बीमारी वैसी हैं जिसमें क्रोमोसोम्स की संख्या में परिवर्तन आ जाता है, जबकि हीमोफीलिया में आपके जो जीन है एक्स और वाई, तेईसवें नंबर का जो जोड़ा एक्स और वाई होता है, उसमें जो एक्स है वो खराब होता है जब एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर होती है आपकी हीमोफीलिया। ब्लीडर डिजीज बताइए इसमें से किसको बोलते हैं? ब्लीडर डिजीज, ब्लीडर डिजीज के नाम से किसको जानते हैं? हीमोफीलिया को ही आपके ब्लीडर डिजीज या रॉयल डिजीज के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, भाई मिला लीजिए, दो सूची है, दोनों को मिलाइए, हीमोफीलिया, डायबिटीज, रिकेट्स और रिंगवॉर्म, जल्दी से मिलाइए।
हीमोफीलिया आनुवंशिक रोग है। डायबिटीज आपके हार्मोन की गड़बड़ी है, कौन सा हार्मोन की गड़बड़ी से होता है डायबिटीज? कौन से हार्मोन की गड़बड़ी से होता है डायबिटीज? इंसुलिन। रिकेट्स हीनताजन रोग है, विटामिन डी नहीं ले रहे हैं आप, और रिंगवॉर्म आपके कवकी संक्रमण है। नेक्स्ट बताइए, स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी किसकी वजह से होती है? स्लीपिंग सिकनेस आपको निद्रा रोग हो गया है किसकी वजह से? विटामिन ए की कमी हो गई तो निद्रा रोग होता है, शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई तो निद्रा रोग होता है, ब्लड प्रेशर बढ़ गया, रक्तचाप बढ़ गया तो निद्रा रोग होता है, या ट्रिप्नोसोमा नामक एक कोशिकीय जीव से होता है। निद्रा रोग जो है आपके स्लीपिंग सिकनेस जो है वो ट्रिप्नोसोमा नामक आपके एक कोशीय जीव होता है, ट्रिप्नोसोमा पैलेडियम, उसकी वजह से ये बीमारी होती है। इसकी वाहक होती है सीसी मक्खी, ठीक है। अब ऐसे लिखा जाता है सीसी मक्खी, टी साइलेंट होता है। सीसी मक्खी जो है वो इसकी वाहक होती है। Okay, tsetse fly, Glossina. Now the next question is Ebola बताइए क्या है? आतंकवादी संगठन है, प्राणघातक विषाणु है, एड्स का परीक्षण है, या इनमें से कोई नहीं? ईबोला क्या है, जल्दी से आंसर करिए। ईबोला वायरस था, है ना, ईबोला, ईबोला वायरस तो है ईबोला, तो ईबोला क्या है आपके? प्राणघातक विषाणु है, एक वायरस है ईबोला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए स्टूडेंट्स। ये पहला पीडीएफ आपका यहाँ पर खत्म होता है। फर्स्ट पीडीएफ से आपने 50 क्वेश्चंस कर लिए, ओके, 50 से ज्यादा ही कर लिए, काफी तो मैंने आपसे ओरली पूछे हैं। नेक्स्ट आपके दूसरा अब पीडीएफ स्टार्ट होता है, ये भी मैं आपको करा चुकी हूँ। चलिए बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव केवल एक परपोषी कोशिका के भीतर जनन करता है? भीतर जनन करता है वो कौन है जो किसी होस्ट की बॉडी में जाकर के जीवित होता है? हैं, जीवाणु है, अमीबा है, विषाणु है, फफूंदी है। ऑप्शंस ये रहे आपके सामने, बताइए आंसर करिए। ये चीज आपको पता भी है, कई बार मैंने आपको समझाई भी है। वायरस है, वायरस जब किसी भी होस्ट की बॉडी के अंदर घुस जाता है, बाहर ये मरा हुआ है, लेकिन जैसे ही ये बॉडी में किसी के घुसता है होस्ट की, तभी ये क्या होता है, ये जीवित हो जाता है। ये होस्ट की बॉडी से, होस्ट मतलब परपोषी जिसकी बॉडी के अंदर ये घुसा है, उन्हीं की सेल्स को मारता है, उन्हीं का खाना यूज करता है, उन्हीं की सेल्स में अंदर बच्चे पैदा करता है अपने, ठीक है, और अंदर बॉडी के अंदर ये ग्रो करता है। जैसे एड्स का वायरस है, है ना, तभी तो अंदर ग्रो करता है, तभी तो ये पूरा का पूरा आपके इम्यूनिटी सिस्टम जो पर्सन होते हैं एड्स से पीड़ित, उनका खत्म कर देता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, मानव रोग जो विषाणु के द्वारा होता है। देखो विषाणु के द्वारा नहीं, यहाँ पर आप आंसर करोगे मानव रोग, ये क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ है। मानव रोग जो जीवाणु, पहले तो यहाँ लिख लीजिए जीवाणु, ठीक है, जीवाणु मतलब बैक्टीरिया के कारण नहीं होता है, बैक्टीरिया के कारण नहीं होता है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ आ गया था। आपको यहाँ पर वो मानव रोग बताना है जो जीवाणु के कारण नहीं होता है। क्या हो गया आपके? जीवाणु के कारण नहीं होता है। चलिए मैं यहाँ पर ऑप्शंस भी बदलती हूँ आपके, ठीक है, जीवाणु के कारण नहीं होता है, बताइए। यहाँ पर है आपके टीबी, चलिए बताइए, बताइए।
इनमें से कौन सा वो बीमारी है जो जीवाणु के कारण नहीं होती? जीवाणु के कारण, जीवाणु मतलब बैक्टीरिया के कारण नहीं होती। तो अब आंसर बता दीजिए आप बहुत तेजी के साथ मुझे, नहीं होती। टाइफाइड बैक्टीरिया से होता है, टीबी बैक्टीरिया से होता है, हैजा बैक्टीरिया से होता है, लेकिन पेचिश नहीं होता। ठीक है, पेचिश आपके एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका या आपके प्रोटोजोअल डिजीज है। एंटाअमीबा हिस्टोलिटिका आपके एक प्रोटोजोआ है, परजीवी है, जिसकी वजह से पेचिश बीमारी होती है। जबकि टाइफाइड, टीबी और आपके हैजा, ये तीनों बीमारी आपके बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है, जीवाणु से होने वाली बीमारी है। तो ये क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा चेंज कर लिया है, आप लोग भी इसको चेंज कर लेना जब मैं पीडीएफ आपको शेयर करूंगी। नेक्स्ट बताइए, परपोषी की कोशिकाओं के भीतर मौजूद रोगजनक सूक्ष्म जीव किन औषधियों से मर जाते हैं? मतलब इंग्लिश में मैं ये क्वेश्चन बताती हूँ, होस्ट की बॉडी के अंदर कोई चीज, आपके कोई बीमारी है, कोई दवा है, तो आप क्या लेते हो उस दवा के लिए, आप क्या लेते हो, कौन सी औषधियां लेते हो आप? पेन किलर्स लेते हो, प्रतिरक्षी लेते हो, प्रतिजीवी लेते हो या वैक्सीन लगाते हो? देखो वैक्सीनेशन अलग चीज होती है, लेकिन हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं, है ना, प्रतिजीवी औषधियां लेते हैं। क्या लेते हैं? प्रतिजीवी औषधियां, या जिन्हें आप प्रतिजैविक एंटीबायोटिक्स बोलते हैं। तो जब भी कोई बीमार होता है, कोई अगर किसी को बीमारी हो गई है, कोई रोग हो गया है, तो आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर उसका क्या लिखते हैं, डॉक्टर उसका एंटीबायोटिक्स देते हैं आपको, है ना। तो यहाँ पर यही क्वेश्चन है, इसका मतलब यही है, प्रतिजीवी का मतलब होता है एंटीबायोटिक्स। पेन किलर्स तो दर्द को आराम देने के लिए देते हैं, लेकिन यहाँ पूछ रहे हैं कि अगर कोई रोगजनक सूक्ष्म जीव है, कोई ऐसा सूक्ष्म जीव है बॉडी के अंदर, माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन कौन से होते हैं? बैक्टीरिया होता है, वायरस होता है, फंगस होते हैं, प्रोटोजोअल होते हैं, यही तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं। तो अगर इनमें से बॉडी के अंदर कोई भी चला गया है तो आप कौन सी दवा लोगे? दर्द को मिटाने वाली लोगे, प्रतिरक्षी लोगे या प्रतिजीवी लोगे? तो हमेशा ध्यान रखिएगा प्रतिजीवी एंटीबायोटिक्स लेते हैं, ठीक है, क्या लेते हैं? एंटीबायोटिक्स लेते हैं। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, डबल रोटी बनाने के लिए उत्पन्न होने वाली गैस कौन सी है? हालांकि ये इसका क्वेश्चन नहीं है, लेकिन इस पीडीएफ में था तो बता दो। डबल रोटी जब बनती है तो उसमें जो गैस उत्पन्न होती है वो कौन सी है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या फिर सल्फर डाइऑक्साइड। जल्दी से आंसर करेंगे सभी बच्चे। डबल रोटी बनाने के दौरान उत्पन्न होने वाली गैस आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है, तभी वो फूल जाती है। ओके, नेक्स्ट बताइए, एक रोग है जो प्रोटोजोआ द्वारा उत्पन्न होता है और कीट द्वारा फैलता है। ये पूरा क्वेश्चन एकदम करेक्ट है, आप जल्दी से आंसर कीजिए। क्वेश्चन तो खैर सभी करेक्ट है, बस एक में दिक्कत थी। एक रोग है जो प्रोटोजोअल डिजीज है, पहली बात तो कौन सी डिजीज है? प्रोटोजोअल डिजीज है, और कीट, कीट मतलब इंसेक्ट द्वारा फैलती है। डेंगू, पोलियो, मलेरिया, खसरा। देखो यहाँ पे मलेरिया आंसर होगा, ध्यान रखिएगा, डेंगू नहीं होगा। डेंगू प्रोटोजोअल डिजीज नहीं है, डेंगू आपके वायरल डिजीज है, भले ही एक कीड़े से फैलती है, मच्छर से, वो मच्छर से फैलती है। इंसेक्ट क्या होता है इसका? कीड़ा होता है, लेकिन ये प्रोटोजोअल डिजीज नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। ये वायरस से होने वाली बीमारी है, इसको आप वायरस कैटेगरी में डालते हो डेंगू को, ठीक है, जबकि मलेरिया प्रोटोजोअल डिजीज है।
कौन सा प्रोटोजोआ होता है आपके, कौन सी उसके कुल का होता है? प्लाज्मोडियम, ठीक है, प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ होता है। और इसकी जो वाहक है वो कौन है? मादा एनिफिलीज मच्छर, ठीक है, भले ही मच्छर से फैलता है लेकिन ये प्रोटोजोअल डिजीज है। जबकि पोलियो आपके वायरस से होने बीमारी है, खसरा भी आपके वायरस से होने वाली बीमारी है। ओके, पोलियो आपके जल और भोजन दोनों से फैलता है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, दो कॉलम है, दोनों कॉलम्स को आपको मिला लेना है, मिलाइए। यहाँ पर टाइफाइड नहीं होगा, यहाँ पे होगा आपके पाश्चराइजेशन कर दो या फर्मेंटेशन कर दो, कुछ भी कर दो, दोनों लिख दो, चलो मिला लो, पाश्चराइजेशन या फर्मेंटेशन बताइए। यहाँ एक जगह छोटी ना करके बड़ी माता कर दो, जल्दी से आंसर करिए, बड़ी माता। लुइस पाश्चर किससे मिलाएंगे अब आप बताओ? रॉबर्ट कोच किससे मिलाएंगे आप? एडवर्ड जेनर किससे मिलाएंगे? और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग किससे मिलाएंगे आप? जल्दी से बताइए। अब तो आप आराम से मिला लेंगे, मैंने बता दिया ना, यहाँ पाश्चराइजेशन कर लो फर्मेंटेशन कर लो, तो लुइस पाश्चर पाश्चराइजेशन फर्मेंटेशन से मिल जाएंगे। रॉबर्ट कोच आपके किससे मिलेंगे? एंथ्रेक्स नामक जीवाणु से मिलेंगे। एडवर्ड जेनर ने आपके चेचक के लिए वैक्सीन बनाई थी, वही छोटी माता के लिए वैक्सीन बनाई थी, ठीक है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग आपके पेनिसिलिन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। ये क्वेश्चन बनते हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बताइए, दो कॉलम है, दोनों कॉलम को मिला लीजिए, आंसर करिए। लैक्टोबैसिलस, एस्परजिलस, स्पाइरोगायरा, पैरामीशियम, ये आपको बताने हैं, है क्या बताइए। देखिए लैक्टोबैसिलस आपके जीवाणु होता है, ठीक है, पैरामीशियम आपके प्रोटोजोआ होता है, प्रोटोजोआ होता है पैरामीशियम। एस्परजिलस आपके जो होता है वो कवक होता है, स्पाइरोगायरा आपके शैवाल होता है। एक बार देखना, मैंने यही इसका मिलाया है, हालांकि यही सही है। एस्परजिलस आपके कवक होता है, स्पाइरोगायरा शैवाल होता है, पैरामीशियम प्रोटोजोआ होता है, ठीक है। एक बार आप लोग इसको रीचेक कर लेना, हालांकि मैंने ये पहले भी कराया है, रीचेक कर लेना। लैक्टोबैसिलस आपके जीवाणु होता है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बताइए एंटीबायोटिक है? सोडियम बाइकार्बोनेट, स्ट्रेप्टोमाइसिन, अल्कोहल या ईस्ट? बताइए निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिजैविक है, कौन सी बीमारी के लिए आप एंटीबायोटिक खाते होंगे? इसमें से एक तो एंटीबायोटिक का नाम आपने सुना होगा, बताइए कौन सी है? Sodium bicarbonate, streptomycin, alcohol, yeast. आपको पता है भाई स्ट्रेप्टोमाइसिन है, है ना एंटीबायोटिक। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट, मलेरिया परजीवी का वाहक बताइए क्या है? मलेरिया परजीवी का वाहक मादा एनिफिलीज, कॉकरोच, घरेलू मक्खी या तितली, बताइए क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शंस अब दिख रहे होंगे आपको। मलेरिया किससे फैलता है? जल्दी जल्दी आंसर कर दो बच्चे, तीसरा पीडीएफ भी आ जाए। मादा एनिफिलीज से, वेरी गुड। नेक्स्ट बताएंगे संचरणीय रोगों का मतलब जो डिजीजेस कम्युनिकेट करती हैं, ठीक है, कम्युनिकेबल डिसीजेस, कम्युनिकेबल मतलब संचार कर रही हैं, एक दूसरे से एक दूसरे में फैल रही हैं, व्यक्तियों में आपस में फैल रही हैं। इसका सबसे मुख्य कारण क्या होता है? चींटी, घरेलू मक्खी, ड्रैगन मक्खी या मकड़ी, बताइए।
कोई भी बीमारी है, आप मेले वगैरह में गए, आप खुला खाना खा रहे हो, वहाँ मक्खियाँ भिनक रही हैं, आपने देखा तो ये संचार तो हो रहा है बीमारी का, मक्खियों में चिपक रहे हैं गंदगी, वही मक्खियाँ आकर के खाने पे बैठ रही हैं, पानी गंदा कर रही हैं, खाना गंदा कर रही हैं। तो घरेलू मक्खी सबसे मेन होती है हाउस फ्लाई आपके संचारित रोगों के लिए। संचारित रोग होते हैं, दो तरीके की डिजीजेज होती हैं, आपके ये कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल, मतलब संक्रामक रोग, गैर संक्रामक रोग, या संचारित रोग या असंचारित रोग। संचारित जो कि किसी भी वजह से संचार हो रहा है जिनका, ठीक है, और गैर संचारित जो कि संचार की वजह से नहीं हुआ, किसी के अंदर खुद ही बीमारी हो गई, जैसे गठिया हो गई, या जैसे आपके ये क्या कहते हैं डायबिटीज़ हो गया, हार्ट की कोई बीमारी हो गई, तो ये गैर संचारित में आती है, ठीक है, इससे कोई फैलाता नहीं है किसी में। नेक्स्ट देखिए, ब्रेड और इडली फूल जाती है, इसका कारण क्या है बताइए भाई। हीट की वजह से फूल जाती हैं, पसीने की वजह से फूल जाती हैं, ईस्ट सेल इसमें वृद्धि कर जाती हैं, या फिर आपने माड़ा है इस तरीके से उसको डो को बनाया है कि वो फूल गई। ब्रेड और इडली क्यों फूल जाती है? क्योंकि आप इसमें कुछ ना कुछ ईस्ट डालते हैं, जैसे बेकिंग सोडा डाल दिया है, कुछ भी डाल दिया, ईस्ट कोशिकाओं की वृद्धि के कारण जो है आपके ब्रेड और इडली फूल जाती है। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, ईस्ट का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में होता है? चीनी, अल्कोहल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर ऑक्सीजन। बताइए ईस्ट, ईस्ट का जो उपयोग है वो किसके लिए किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अल्कोहल बनाने के लिए, अल्कोहल बनाने के लिए, अल्कोहल को फर्मेंट करके बनाया जाता है, है ना, ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बताइए, ये दो भैया कॉलम है, इन्हें भी आप मिला लीजिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन लगता है मुझे ये वाला। बताइए जीवाणु कौन है इसमें से, राइजोबियम कौन है, लैक्टोबैसिलस का क्या है, ब्रेड का क्या है, सॉरी ईस्ट का क्या है, एक प्रोटोजोआ है, एक विषाणु है। बताइए। देखिए जितने भी बैक्टीरिया की अगर हम बात करें जीवाणु, तो आपके एंटीबायोटिक्स बनाने में इनका यूज किया जाता है, गुड बैक्टीरियाज का, ठीक है। राइजोबियम आपके नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया है, हमेशा ध्यान रखिएगा सॉइल में प्रेजेंट होता है। लैक्टोबैसिलस की वजह से आपका दही जम जाता है, ईस्ट की वजह से ब्रेड बन जाती है, ठीक है। प्रोटोजोआ क्या है? मलेरिया का कारक है। एड्स का कारक क्या है? एक विशेष विषाणु है। मलेरिया का कारक क्या है? एक प्रोटोजोआ है। मिला लेंगे सब, फिर से मिला लें। जीवाणु का यूज किस में होता है? एंटीबायोटिक्स बनाने में। राइजोबियम नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, लैक्टोबैसिलस दही जमाता है। ईस्ट का प्रयोग ब्रेड बनाने में, ब्रेड की बेकिंग, अल्कोहल बनाने में किया जाता है। मलेरिया का वाहक एक प्रोटोजोआ, एड्स का वाहक एक विषाणु। ओके, नेक्स्ट देखिए, टिटनेस रोग किस अंग को प्रभावित करता है? कौन सा रोग? टिटनेस रोग, ठीक है, टिटनेस। बताइए, तंत्रिका तंत्र, आंत, श्वास नली या फेफड़े? जल्दी से बताइए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टिटनेस आपके किसको प्रभावित करता है?
टिटनेस आपके सीएनएस तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, आंतों को कौन सी बीमारी प्रभावित करती है? इंटेस्टाइन को, यहीं पर बता दीजिए, आंतों को कौन सी बीमारी प्रभावित करती है? इंटेस्टाइन को, टाइफाइड या टीबी? मैं पूछ लेती हूँ, टाइफाइड करता है या टीबी करता है? टाइफाइड, टाइफाइड से आपके आंतें प्रभावित होती हैं। ये प्रश्न बनते हैं, मुख्य रोग और उनसे प्रभावित अंग, बीमारी पूछ लेंगे और पूछ लेंगे कौन सा जो है शरीर का अंग इससे प्रभावित होता है, कौन सा ऑर्गन इससे प्रभावित होता है। अच्छा, पीलिया से बताइए, पीलिया से, जिसको आप हेपेटाइटिस भी बोलते हैं, लीवर, क्या होता है? लीवर। चलिए, और आप बता दीजिए मुझे, लेप्रोसी बताइए, कोढ़, कोढ़ से कौन सा अंग प्रभावित होता है? कोढ़, लेप्रोसी जिसे बोलते हैं, कोर्नी माइकोबैक्टीरियम लेप्री इसका पॉजिटिव एजेंट होता है, जिसे आप कुष्ठ रोग भी बोलते हैं हिंदी में। इससे भी तंत्रिका तंत्र और स्किन प्रभावित होते हैं, ठीक है। हालांकि सबसे ज़्यादा टिटनेस और टाइफाइड पूछा जाता है। टाइफाइड से आपके जो है आंतें प्रभावित होती हैं, टिटनेस से तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। फेफड़े बताइए किससे प्रभावित होते हैं? फेफड़े, लंग्स, लंग्स किस बीमारी से प्रभावित होते हैं? अगर मैं आपको ऑप्शन दूं टाइफाइड, टिटनेस, टीबी, हम्म, टीबी किससे प्रभावित होते हैं? टीबी, तपेदिक, ठीक है, क्षय रोग, यक्ष्मा, काक, मृत्यु का कप्तान, इससे आपके लंग्स प्रभावित होते हैं। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, टाइफाइड अधिकतम फैलता है, बताइए, जल से, वायु से, भोजन से या विषाक्तता से? बहुत ध्यान से आंसर करेंगे, टाइफाइड अधिकतम फैलता है, बताइए। जल से, भाई यहाँ आप क्या आंसर करेंगे? जल से। टाइफाइड भोजन से भी फैलता है, हमें पता है, ठीक है, हम अच्छे से जानते हैं, लेकिन हम जब हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग चले जाते हैं तो जब ब्रॉड कैटेगरीज हम करते हैं तो जल द्वारा बीमारी पढ़ते हैं और वायु द्वारा बीमारी पढ़ते हैं। टाइफाइड जल द्वारा फैलने वाली बीमारी में आ जाएगा, हालांकि ये भोजन से भी फैलता है, तो नो बहसबाजी। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट। अब भैया भगवान का मालिक है आपका आयोग, अगर वो यहाँ पे जल के बजाय भोजन मान ले तो उसको हम कुछ नहीं कर सकते, है ना। नेक्स्ट देखिए, दूषित जल से होने वाली बीमारी का समूह बता दीजिए कौन सा है। दूषित जल मतलब पॉल्यूटेड वाटर है, कंटामिनेटेड वाटर है, उससे कौन कौन सी बीमारियां होती हैं? मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, दिमागी बुखार, पेचिश, टाइफाइड, पीलिया, हैजा, मिनी माता pneumonia, asthma, flu, plague, pneumonia, कुष्ठ, क्षय रोग। बताइए कंटामिनेटेड वाटर से कौन कौन सी बीमारी होती है? पेचिश, है ना, टाइफाइड, पीलिया, हैजा, ये सब आपके दूषित जल से होने वाली बीमारियां हैं। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, जल प्रदूषण से होने वाली बीमारियों का सही समूह बताइए। तीसरे क्वेश्चन में भी बताइए, वाटर पॉल्यूशन से होने वाली बीमारियां, कंटामिनेटेड वाटर है, खराब वाटर है, कौन सी बीमारी होंगी बताइए।
हैजा पेचिश, पोलियो टाइफाइड, हैजा पीलिया, टाइफाइड एनीमिया, अनीमिया स्कर्वी, बात स्वीति टाइफाइड, हैजा पीलिया, टाइफाइड स्कर्वी। हैजा होगा कॉलेरा, पेचिश होगा डिसेंट्री, पोलियो होगा टाइफाइड होगा, है ना। डायरिया अगर होता है यहाँ पर अतिसार, वो भी लिख देते हैं आप। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल प्रदूषण के कारण होता है बताइए। कंजक्टिवाइटिस, श्वास नली में संक्रमण, मतलब आपकी ये जो श्वास नली होती है उसमें आपके संक्रमण हो गया है, ठीक है, डायरिया या ब्रोंकाइटिस। बताइए कौन सा रोग जल प्रदूषण के कारण होता है? डायरिया। क्या होता है? डायरिया। नेक्स्ट बताइए, जल प्रदूषण का कारण क्या है? कीटनाशक, मानव गतिविधि, जनसंख्या वृद्धि या सभी? आंसर करेंगे बच्चे, जल प्रदूषण का क्या कारण है? वाटर पोल्यूशन के क्या क्या कारण है? वाटर पोल्यूशन के फिलहाल तो ये सभी कारण है, बाकी और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, है ना। आप कोई भी कीटनाशक का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, मानव की गतिविधि तो है ही, उसी में थूकना, नहाना, सब कुछ करना, जनसंख्या वृद्धि तो सब है ही, है ना। नेक्स्ट देखिए, प्रदूषित पानी से होने वाली बीमारी का एक सही समूह आप चयन करिए। प्रदूषित पानी मतलब कंटामिनेटेड वाटर, पॉल्यूटेड वाटर से होने वाली बीमारी बताइए। हैजा, अत्यधिक दस्त, टाइफाइड, पोलियो। हैजा, टाइफाइड, आंत्रशोथ, तपेदिक। टाइफाइड, आंत्रशोथ, तपेदिक। हैजा, अत्यधिक दस्त, टाइफाइड, तपेदिक। तपेदिक मतलब टीबी, कई बार आपको मैं ये चीज़ बता चुकी हूँ। हैजा होगा, अत्यधिक दस्त होगा, टाइफाइड होगा और पोलियो होगा, क्योंकि टीबी एयरबॉर्न डिजीज है, वायु के द्वारा संचारित होने वाली बीमारी है, जल के द्वारा नहीं, ठीक है। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, भारत में जल जनित रोगों का एक मुख्य कारण क्या है? पानी की कठोरता है, मतलब बहुत हार्ड वाटर है, पानी की कमी है, या पानी का प्रदूषण है, या खारा पानी भारत में लोगों को पीने के लिए मिलता है इसलिए जल जनित रोग हो रहे हैं। बताइए क्या है? भारत में जल है लेकिन जल में प्रदूषण है, जल का क्या है? प्रदूषण है, गंदा कर रखा है पानी, ठीक है। नेक्स्ट बताइए भाई, भारतीयों में खराब स्वास्थ्य का मुख्य कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? भारतीयों में खराब स्वास्थ्य का मुख्य कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? बच्चे स्टूडेंट्स, यहाँ पर आंसर होगा वाटर पोल्यूशन। वाटर पोल्यूशन की वजह से बहुत ज़्यादा बीमारियां देखने के लिए मिलती हैं। मान लीजिए कहीं पर एयर क्वालिटी अच्छी भी है, है ना, जैसे हम दिल्ली की बात नहीं कर रहे हैं, गाजियाबाद की बात नहीं कर रहे हैं, जो कि मोस्ट पॉल्यूटेड सिटीज़ हैं, उनकी बात हम नहीं कर रहे, लेकिन मान लो कहीं हम अच्छी जगह गए हैं जहाँ पे एयर क्वालिटी इंडेक्स तो बहुत अच्छा है लेकिन वहाँ का पानी ख़राब है, है ना, तो जल जनित बीमारियाँ भारत में ज़्यादा देखने के लिए मिलती हैं, जैसे आपके हैजा हो गया, आपके ये क्या बोलते हैं पीलिया हो गया, ये सब बीमारियाँ ज़्यादा देखने के लिए मिलती हैं, मतलब मुख्य कारण आपके जल प्रदूषण है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, प्रकृति में पानी का सबसे शुद्धतम रूप कौन सा है? इन नेचर पानी का सबसे प्योर फॉर्म कौन सा होता है बताइए? नदी का पानी, समुद्र का पानी, भूजल या वर्षा का पानी?
नेचर में पानी का सबसे शुद्ध रूप आपके वर्षा का पानी होता है। कौन सा पानी होता है? वर्षा का पानी, मतलब जो रेन वाटर होता है। नेक्स्ट बताइए, जल को शुद्ध करने के लिए आमतौर पर उपयोग की जाने वाली रासायनिक विधि बताइए निम्नलिखित में से कौन सी है? वाटर को प्यूरिफाई करते हैं, कुएं को करना है या कहीं पर भी वाटर प्यूरिफिकेशन करना है तो जनरली कौन सी जो है आमतौर पर काम किया जाता है? उसको शीत निद्रा कर देते हैं, उत्खनन मतलब खोद देते हैं, क्लोरीनीकरण कर देते हैं, विनाइट्रीकरण कर देते हैं। बताइए, क्लोरीन का यूज करते हैं, सबने सुना है क्लोरीन का यूज करते हैं जल को शुद्ध करने में, तो क्लोरीनीकरण, ठीक है, क्लोरोनाइजेशन। नेक्स्ट बताएंगे स्टूडेंट्स आप लोग, डैश जीवाणु विज्ञान के रूप में बैक्टीरियोलॉजी और रासायनिक रूप से शुद्ध होता है। इनमें से कौन सा ऐसा जल है जो बैक्टीरियोलॉजिकली मतलब जीवाणु विज्ञान के रूप में बहुत ही शुद्ध होता है, प्योर वाटर होता है? बताइए। वो पेयजल है मतलब जो आप पीने वाला पानी लेते हैं, स्वास्थ्यप्रद जल है मतलब हेल्दी वाटर है, आसुत जल मतलब डिस्टिल्ड वाटर है, सुरक्षित जल मतलब सेफ वाटर है। आसुत जल कौन सा है? आसुत जल, डिस्टिल्ड वाटर, जिसका मेनली यूज जो है आपके मेडिसिन वगैरह बनाने में किया जाता है, the by the process of distillation, ठीक है, आपको ये पता भी है। आसवन विधि के द्वारा हमें क्या प्राप्त होता है? आसुत जल प्राप्त होता है, जिसका प्रयोग हम, जिसका प्रयोग आपके दवा बनाने में किया जाता है। हम क्या करेंगे? नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक जल जनित रोग है? बताइए। चेचक, मलेरिया, हैजा, क्षय रोग। क्षय रोग को और किस किस नामों से जाना जाता है, जल्दी जल्दी बता दीजिए। पहले तो मेरे क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक जल जनित रोग है? हम्म, वाटर बॉर्न डिजीज कौन सी है? हैजा है, हैजा, हैजा जिसे आप बोलते हैं कॉलेरा। किससे फैलता है कॉलेरा? पॉजिटिव एजेंट क्या है? कॉलेरा का पॉजिटिव एजेंट क्या है? Vibrio cholerae. कौन है? Vibrio cholerae. Shape of Vibrio cholerae, Vibrio cholerae का शेप बताइए, विब्रियो कॉलरा का शेप बताइए कैसा होता है? Comma shape. हैजा बैक्टीरियल डिजीज है, वायरस डिजीज है? हैजा बैक्टीरिया है, वायरस है, प्रोटोजोआ है, फंगस है, कौन सी बीमारी है हैजा? हैजा बैक्टीरियल डिजीज है। कैसी डिजीज है? बैक्टीरियल डिजीज है। ओके, चलिए अब बता दीजिए क्षय रोग के नाम बता दीजिए, क्षय रोग को किस किस नाम से जाना जाता है? क्षय रोग को टीबी बोलते हैं इंग्लिश में, ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, इसको यक्षमा बोलते हैं, इसको काक रोग बोलते हैं, इसको तपायदिक बोलते हैं, इसको मृत्यु का कप्तान बोलते हैं, ठीक है, अन्य नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से कौन सी जल जनित बीमारी नहीं है? बताइए नहीं है। टाइफाइड, हेपेटाइटिस, हैजा या डेंगू। हेपेटाइटिस मतलब वही पीलिया, ठीक है। बताइए कौन सी बीमारी नहीं है, पूछा है मैंने, नहीं है। जल से नहीं फैलती, वाटर से नहीं फैलती, तो डेंगू नहीं फैलती। डेंगू आपके वायरस से होने वाली बीमारी है, प्लस आपके ये मादा एडीज इजिप्ट मच्छर से फैलने वाली बीमारी है। नेक्स्ट बताइए, सूर्य से आने वाली किरणें, परावैगनी किरणें मतलब यूवी रेज से क्या होता है? बताइए।
फेफड़ों का कैंसर, मुख का कैंसर, त्वचा का कैंसर, यकृत का कैंसर। कौन सा कैंसर होता है जो सन से यूवी रेज आती हैं? स्किन कैंसर होता है। कौन सा कैंसर होता है? स्किन कैंसर होता है। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी आपके वायु प्रदूषण से होती है? एयर बॉर्न डिजीज बताइए। एयर बॉर्न डिजीज ये मैंने करा चुकी हूँ आपको, सारी वीडियोस इकट्ठी करके एक जगह आपको मैंने ये रिवाइज करवा दिया है ताकि आपको बार बार अलग अलग वीडियोस ना देखनी पड़े और आपके एग्जाम के टाइम पर आपको डेफिनेटली हेल्प करें। कौन सी बीमारी वायु प्रदूषण से होती है? यक्ष्मा। यक्ष्मा जिसे आप बोलते हैं टीबी, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस। किससे होती है? एयरबॉर्न डिजीज है। हैजा और टाइफाइड आपके वाटर बॉर्न डिजीज है। नेक्स्ट बताइए, टाइफाइड और यक्ष्मा किस प्रकार के योग हैं बताइए। टाइफाइड एंड टीबी, टाइफाइड का पॉजिटिव एजेंट बताना। टाइफाइड का पॉजिटिव एजेंट, पॉजिटिव एजेंट मतलब जिसकी वजह से टाइफाइड फैलता है। साल्मोनेला टाइफी क्या है? Salmonella typhi. टीबी का क्या होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। तो ये कैसी डिजीजेज हैं? फफूंद मतलब फंगस से होती हैं, बैक्टीरियल मतलब बैक्टीरिया से होती हैं, प्रोटोजोअल है, वायरल है। ये बैक्टीरियल डिजीज हैं दोनों। बैक्टीरिया होता है टाइफाइड का भी और टीबी का भी। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, अम्ल वर्षा मतलब एसिड रेन के लिए कौन कौन जिम्मेदार है बताइए। एसिड रेन तो सब जानते हैं, बारिश में एसिड होना मतलब पानी के साथ एसिड आना। कौन कौन जिम्मेदार है? Nitrogen oxide, carbon dioxide, nitrogen oxide, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen oxide, या इनमें से कोई नहीं। सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड। नेक्स्ट बताइए, महानगरीय शहरों में मुख्य वायु प्रदूषक कौन से होते हैं? ओ थ्री, सी ओ और S O two, C O two, N O two, उपरोक्त सभी। महानगरीय शहरों में, बड़े बड़े शहरों में ये सभी जो हैं आपके वायु को प्रदूषण करने के कारण होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बताइए स्टूडेंट्स, जीवाश्म ईंधन के जलने के कारण क्या गतिविधि होती है बताइए। जीवाश्म ईंधन, आप ईंधन जला रहे हो, आप कोयला जला रहे हो, लकड़ी जला रहे हो, क्या क्या होगा? ओजोन परत का क्षरण होगा, भूमंडलीय तापक्रम में वृद्धि होगी मतलब आपके टेम्परेचर बढ़ेगा आपकी अर्थ का, ध्रुवीय बर्फ पिघलेंगे मतलब ग्लोबल वार्मिंग होगी, है, या ओजोन परत खत्म हो रही है जो वो जीवाश्म ईंधन के जलने से हो रही है, या दो और तीन दोनों। यहाँ पर आंसर होगा, क्या होगा? दो और तीन दोनों। ओजोन परत के क्षरण के लिए मेन इंपॉर्टेंट होती है सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि आपके एसीज एंड रेफ्रिजरेटर से निकलती है और जो कि धड़ाधड़ एसी तो आजकल एक एक घर में तीन तीन चार चार लगे हैं, हालांकि मेरे यहाँ नहीं लगा, मैं नहीं लगाती एसी, थोड़ा सा प्रकृति को बचाने की कोशिश कर रही हूँ, चलो कोई बात नहीं है। दो और तीन दोनों, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोग किस प्रकार के प्रदूषण का कारण बनते हैं। मैं मजाक कर रही थी बच्चों, सीरियसली मत ले जाना कोई कि मैम हमने तो एसी लगाया हमको उल्टा बोल रही है, प्लीज मजाक कर रही थी मैं, ठीक है। श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोग किस प्रकार के प्रदूषण का कारण बनते हैं? ध्वनि प्रदूषण, जमीन प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, बताइए। श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोग किस प्रकार के प्रदूषण का कारण बनते हैं?
वायु प्रदूषण है ना, वायु प्रदूषण। चलो नेक्स्ट देखते हैं। श्वसन तंत्र समझ गए इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे? रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित अगर बीमारी होगी तो किसकी वजह से होगी? एयर पॉल्यूशन की वजह से। नेक्स्ट बताइए, अम्लीय वर्षा डैश के ऑक्साइड के कारण होती है। अभी हम इस क्वेश्चन को कर चुके हैं। एसिड रेन में किसके किसके ऑक्साइड पाए जाते हैं? हम्म थोड़ी थोड़ी मजाक कर लेनी चाहिए, हालांकि हमें अपने एनवायरनमेंट को बचाना चाहिए, उसके लिए हम जितना हो सके उतना ज़्यादा प्लांटेशन कर सकते हैं, आसपास पेड़ लगा सकते हैं, है ना। पेड़ों को ज़रूर लगाना चाहिए और अगर आपने जो भी पेड़ लगाया है उसकी ध्यान भी रखिए, बच्चों की तरह उसका ध्यान भी रखा करिए। तो अपने वातावरण को, अपने एनवायरनमेंट को बचाने के लिए हमें जो कर सकते हैं वो करना चाहिए बच्चे, है ना। क्या हो सकता है इसका? सल्फर और नाइट्रोजन। नेक्स्ट देखिए, स्मॉग क्या है बताइए भाई। स्मॉग आप देखते हैं ना, स्मॉगी स्मॉगी हो रहा है, स्मॉगी स्मॉगी, क्या है स्मॉग? क्या होता है स्मॉग में? ओजोन धुआं, वाहन का प्रदूषण या कोहरा धुआं या कोहरा ओजोन। तो कोहरा और धुएं को मिलके क्या बनता है? स्मॉग बनता है। ओके, नेक्स्ट बताइए, diarrhoea is cause due to, diarrhoea किसकी वजह से होता है? डायरिया जिसे आप हिंदी में अतिसार बोलते हैं, किसकी वजह से होता है? वाटर की वजह से, एयर की वजह से, फीवर की वजह से, वायरस की वजह से। डायरिया वाटर की वजह से होता है, है ना, जल जनित बीमारी है। नेक्स्ट देखिए, causative agent of typhoid, typhoid का कॉजेटिव एजेंट बताइए। टाइफॉइड किसकी वजह से होता है? E coli, myxovirus, variola, salmonella. Typhoid किसकी वजह से होता है? Salmonella typhi. नेक्स्ट बताइए students, causative agent of tuberculosis, TB, यक्ष्मा, काक रोग, तपेदिक, क्षय रोग, मृत्यु का कप्तान, इंग्लिश में बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस, टीबी किसकी वजह से होता है? E coli, bacillus, variola, salmonella. Bacillus, bacillus category में आता है ट्यूबरक्लोसिस का बैक्टीरिया, ठीक है। तो चलिए भाई, ये मैराथन यहीं पर फिनिश होती है। कितने कितने क्वेश्चन कर लिए हमने? तीन हंड्रेड क्वेश्चंस कर लिए आई थिंक, या हंड्रेड से कम करे हैं, चलो कोई बात नहीं है। फिलहाल मैंने ये तीनों पीडीएफ्स को मिला करके आपको एक जगह काफ़ी सारी बीमारियां आज बता दी, काफ़ी सारी बीमारियों के बारे में आज हमने डिस्कस भी कर लिया है और मुझे नहीं लगता इससे बाहर अब कुछ आना चाहिए आपके एग्जाम में। बीमारियों से संबंधित अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो यहाँ से फंस जाएगा, है ना। और इसको आप रिवाइज कर लेना स्टूडेंट्स अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और रिवाइज रिवीजन आपने कर भी लिया होगा। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, कुछ नया पढ़ेंगे, है ना। सभी बच्चे लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, always support women empowerment guys, और अपना अपना ध्यान रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.